नितिन गडकरी की छटपटाहट, भारत की ज़हरीली हवा, आधार और वोटर कार्ड जोड़ने का नुकसान। मैं हूँ मनीष आनंद, द Raisina Hills एक बार फिर से देश के बड़े अखबारों में छपे संपादकीय की समीक्षा और उनके विचारों पर प्रकाश डालेगा। नितिन गडकरी को भारतीय जनता पार्टी के जो संसदीय दल है उससे निकाले हुए करीबन दस दिन हो गए होंगे और उसके बाद भी एक जो एक कहें तो जो पार्टी के अंदर और कार्यकर्ताओं के बीच में और इनके नेताओं के बीच में जो एक स्पेकुलेशन चल रहा है कि नितिन गडकरी को क्यों निकाला गया, वो थमने का नाम नहीं ले रहा। नितिन गडकरी जिनको ऐसा माना जाता है कि नरेंद्र मोदी सरकार में वो एकमात्र ऐसे मंत्री हैं जिनका कि भारत के सभी राजनीतिक दल तारीफ करते हैं उनके परफॉर्मेंस को लेकर के, जिस तरह से उन्होंने तेज गति से देश में रोड का निर्माण करा है, ऐसे में उनके प्रशंसक लगभग हर देश के पॉलिटिकल पार्टीज में हैं। ऐसे में उनका भारतीय जनता पार्टी के संसदीय दल से निकालना, जबकि उनकी उम्र महज पैंसठ साल है, ऐसा भी नहीं है कि उम्र के ऐसे पड़ाव पर हैं कि जहाँ की उनको भारतीय जनता पार्टी दरकिनार कर दे। ऐसे में द पायनियर कहता है कि रविशंकर प्रसाद, जिनको भी कैबिनेट से निकाला गया था पिछली बार मोदी सरकार से, और गडकरी, ये दोनों आडवाणी के प्रशंसक माने जाते रहे हैं पार्टी के अंदर में, और कहीं ना कहीं जो भी जिनका भी आडवाणी से कोई रिश्ता था, ढंग का रिश्ता था, जो नज़दीकी थे भारतीय जनता पार्टी से, उनकी छटनी एक के बाद एक हो रही है, ऐसा द पायनियर अपने संपादकीय में कहना चाहता है। गडकरी कोई पुश ओवर नहीं है, गडकरी कोई मामूली नेता नहीं है जिनको कि आप एक धक्का मारें और वो आपके रास्ते से हट जाएं। ऐसा पायनियर कहता है कि गडकरी जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, नागपुर में जो उनका हेडक्वार्टर्स है, वहीं से गडकरी भी आते हैं। उनकी आंख और कान दिल्ली में हैं और उनका उनकी नज़दीकी संघ परिवार से, संघ के शीर्ष नेतृत्व से बहुत पुराना और बहुत गहरा है। इसके बारे में ज़्यादा कहने की ज़रूरत है नहीं, ये जगजाहिर सी बात है। और जैसा कि देखेंगे 2009 में जब गडकरी भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष बने थे और 2013 में उनको पद छोड़ना पड़ा पड़ा था, और जब राजनाथ सिंह बने थे तब उसके बाद नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने अपना प्रधानमंत्री का चेहरा बनाया था। कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी और नितिन गडकरी के जो ठंडे रिश्ते हैं, जिनका इतिहास 2009 के बाद से ही है, जब नितिन गडकरी ने संजय जोशी, जो नरेंद्र मोदी के एक तरह से कहें तो विरोधी माने जाते हैं, उनको भारतीय जनता पार्टी के नेशनल एग्जीक्यूटिव में शामिल किया था नितिन गडकरी ने। और जब मोदी ने अपना गुस्सा जग जाहिर किया तब संजय जोशी को, जिनको कि यूपी का चार्ज भी दे दिया था गडकरी ने, उनको निकाला था। ऐसे में एक तरह से एक बार देखें तो एक नितिन गडकरी के ऊपर दबाव बनाने की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है भारतीय जनता पार्टी में, क्योंकि अगर हम देखेंगे मुख्य मीडिया में तो एक तरह से ऐसी खबरें प्लांट करनी शुरू हो गई हैं कि ये बताने के लिए कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के नेतृत्व से सहमति ले ली गई थी उनको संसदीय दल से निकालने का। और आप जानते हैं कि ऐसे खबरों का खंडन संघ कभी करता नहीं है। तो ऐसे में जिस तरह से शीर्ष नेतृत्व के इशारे पर कुछ लोग ऐसी खबरें छपवाना शुरू कर दिए हैं, ये सूचक है कि आने वाले दिनों में खटास गडकरी और भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के बीच में और बढ़ने ही वाला है। गडकरी का अगला क्या कदम होगा वो देखने वाला बात होगा और उनके कहे हुए शब्दों पर गौर से विचार करने की जरूरत है। भारत में मरने वालों की संख्या अगर देखेंगे तो सबसे अधिक देश में जहरीली हवा की वजह से होता है। कोई भी ऐसी बीमारी नहीं है जो इतने तादाद में लोगों को मारता है जितना देश की जहरीली हवा है। डेक्कन हेराल्ड ने अपनी एक संपादकीय लिखी है, पूरे विश्व में जो हवा का जो आ, की जो गुणवत्ता है 2022 की रिपोर्ट उसके ऊपर उन्होंने कहा है। और भारत की तरफ से कोलकाता और दिल्ली और कोलकाता पहले और दूसरे पायदान पर खड़ी हुई दिखाई पड़ रही है पूरे विश्व में। बहुत ही शर्म की बात है कि दिल्ली जैसे शहर जहां देश का संसद हो, प्रधानमंत्री का कार्यालय हो, राष्ट्रपति निवास हो, वहां पर भी उसके आसपास महीनों तक किसान अपने फसलों को जलाते हैं और पूरा करीबन पाँच करोड़ की आबादी उस जहरीली हवा को पीती रहती है। ये सिर्फ दिल्ली की हालात नहीं है, पूरे देश की हालात है। इस रिपोर्ट की माने तो पूरे एशिया के अंदर में, दक्षिण और मध्य एशिया में जो पंद्रह सबसे खराब हवा की क्वालिटी वाले शहर हैं उसमें से बारह देश भारत के अंदर हैं। और भारत का तकरीबन छिहत्तर फीसदी, सेवेंटी सिक्स परसेंट, छिहत्तर फीसदी आबादी जो है जहरीली और गंदे हवा में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, ऐसा डेक्कन हेराल्ड ने उस रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा है। भारत सरकार ने 2019 में इस अखबार ने हवाला दिया है कि नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम एक करके लॉन्च किया था कि 2024 तक में जो हवा का जहरीलापन है वो 20 से 30 फीसदी उसको कम किया जाएगा। उसके लिए चार सौ बहत्तर करोड़ का आवंटन भी करा गया केंद्र सरकार के द्वारा से, लेकिन राज्य सरकारों ने आधे से भी कम उसका अब तक खर्च किया है। तो 2024 माने तो दो वर्ष दूर ही है और ऐसे हालात में लगता है कि ये सारे कागजी कार्रवाई थे, उसका कोई परिणाम धरातल पर उतरता हुआ दिख नहीं रहा। द हिंदू ने एक बार फिर से आधार कार्ड के बढ़ते हुए उपयोग के ऊपर और उनकी जो अभी कवायद चल रही है कि वोटर कार्ड से जोड़ा जाए, उसके ऊपर संपादकीय लिखी है। और ऐसा देखने में आया है कि पिछले छः सात वर्षों में आधार कार्ड मानो तो हर बीमारी का एक केंद्र सरकार के लिए एक हल के रूप में निकल करके आया है कि जहाँ भी हो वहाँ आधार कार्ड आप डाल दो। आज के तारीख में अगर आप देखेंगे, कहीं भी जाएँगे तो सिक्योरिटी गार्ड हो, स्कूल हो, क्लब हो, सभी जगह आपसे आधार कार्ड ही मांगते हैं, उसका फोटो कॉपी मांगते हैं और आपका जो डेटा होता है, आपकी जो प्रोफाइल उससे बनती है, वो धड़ल्ले से हर बाज़ार में महज सौ दो सौ रुपये में बेची जाती है कंपनियों को और उसके बाद आपका जो निजी जीवन है वो सार्वजनिक हो जाता है। ऐसे में इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट बिल 2021 संसद ने पास किया था, इसी मद्देनज़र कि जो वोटर कार्ड है उसको आधार कार्ड से जोड़ा जाए। लेकिन उसके बाद देश में जो हाय तौबा मची, उसके बाद केंद्र सरकार ने और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया दोनों ने स्पष्टीकरण करा कि ये आ, लोगों के ऊपर वॉलंटरी होगा, अगर वो चाहेंगे तब वो आधार कार्ड दे सकते हैं। लेकिन ये कहने वाली बात है क्योंकि जहां भी देखेंगे आ, बड़े डंके के चोट पर आधार कार्ड ही मांगा जाता है। अगर आधार कार्ड नहीं देंगे तो आपकी सुनवाई होती नहीं है। इसी पर हिंदू ने कहा है कि इसका रिस्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में कई सारे जो जेन्युइन वोटर्स थे उनका इलेक्टोरल रोल से नाम कट गया था। तो ऐसे में अगर वोटर कार्ड के साथ आधार कार्ड को जोड़ा जाएगा तो उसके रिस्क अनगिनत हैं जिस पर कि कोई प्रकाश अभी डाल नहीं रहा। तो आज का हमारा संपादक समीक्षा इतना ही। अपना फीडबैक हमें बताएं, चैनल का लिंक अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर भी करें और उन्हें प्रेरित करें कि चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।